आपके लिए आलु चाट की रेश्पी लेकर आया हूं जो कि मैंने बेलकुल सिंपल तरीके से बनाई है तो चलिए देखते हो उसके लिए हमें क्या-क्या समागी जुरत पढ़ने वाली है यहां पर हमने थोड़ी से गिरेंट सोस लिए है यह पर एक प्याज लेती से कट कर लिए चोटा चोटा एक चमस के अरॉंड हमने चाट मसाला लिया हुआ है यह यह सब्सके पहले हम अपने अलो को च्छोटे 3 पीसमें कट कर लेंगे मुआ घार्था च्छोटा पीस नहीं करना है हमें मेडिय E 모습 में करना है क Japon के मेरे मेडियम साइस के अलो करंगा च्छोटे नहीं करूंगा कि देख सकते हैं आप ऐसे ही आपको अपने अलू कट कर लेने देखें हमने कट कर लिए तो चली अब बनाने स्टार्ट करते हैं हैर जिवन्हें कडायी ए मेद we'll जैब तोड़ा सा ऊड़ा डालतिये गर्मश्क छोड़े दिया है इसे हमार strains गराम होंचका तो हम अपने ओदॉद ढाल देंगे उख है ओर इन्हें फोर हम चाहँ है हम फ्राइये हमने को अब्ले वालो लिये थे तो हमके उलल अब जोमाई नहीं होने का सवाल नहीं रहता तो बन समय इन्हें अच्छे से फ्राइए करना आदक और से क्रंची कि हमद्ट है कि आशेए हम फ्राइए करита से बिच- चलाते रहें हैं एम यह तो फ्रायों तक्राइए यह मैं इसा फ्राइब करना है तो इसे मैं ऐसे ही पकाते रहेंगे बीज बीज में चलाते रहेंगे जब तक ही गोल्डन ब्राउन ना हो जाए देखे ब्रेंट्स यह यलो पड़ गया हमारे अलू काफी हत तक हीं का कलर चेंज हो गया है इसे हम दो से तीन मिनिट और पकाएंगे ऐसे ही तेज फिलेम में उसके बाद हमारे अलू पक जाएंगे कि इस इतने क्रेंची होंगे उतना ज्यादा हमारे अलू चाट का टेस्ट आएगा देखे फ्रेंट्स हमारे अलू एकदम में रेडी हो चुक है देख सकते हैं का कलर काफी चेंज हो चुक है तो इन्हें निकाल लेंगे अब हम इसे रेडी करते हैं हमारे आलू चाट बॉल में आलू डाल दिया हमने तो इसमें आपने चाट मसाला डाल देंगे आधी चमच आप अपने टेस्ट का अगोडिन डाल सकते हैं क्या साखाते हैं और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे साथ इसमें गरीन चटनी डालते हैं जो हमने ली थी जिरीन चटनी भी आप टेस्ट अगोडिंग डाल सकते हैं कि इतनी आपको पसंद है कि नहीं मैं गरीन चटनी मैं घर पर बनाई थी मैं इसकी रैस्पी भी बहुत जल्दी आपके साथ सेर करूंगा अच्छे से मेक्स कर देंगे इन्हें तो चलिए इन्हें हमें निकाल लेते हैं तो देखिए फ्रेंट्स हमारी अलो चाटबन के एकदम रडी हो चुकी है कि इतनी प्लीज मुझे कमेंट करके एक बार जरूर बता हैं और मैं ऐसे ही नहीं नहीं रैस्पीस आपके लिए लाता रहूंगा थैंक्यू सो मच